कौवा और कौवी हर काम में दो नंबरी करते थे। अब उन्होंने एक नया काम शुरू कर लिया था। गोरी कौवी पक्षियों के बच्चों को घर में ट्यूशन पढ़ाया करती थी। आज चिड़िया भी अपनी बेटी को गोरी के पास ट्यूशन पढ़ने के लिए छोड़ने आई थी। गोरी बहन, अब गुड़िया के एग्जाम्स आने वाले हैं। मैंने सोचा कि कुछ दिन आपसे पढ़ लेगी तो एग्जाम्स में अच्छे नंबर्स आ जाएंगे। हाँ हाँ, मैं तो ऐसे पढ़ाती हूँ कि सारे पक्षी ही पहली पोजीशन लेंगे। फिर चिड़िया अपनी बेटी को गोरी के पास छोड़कर चली जाती है। मगर जैसे ही गुड़िया अपनी नई टीचर गोरी कौवी के घर के अंदर जाती है, वहाँ तो सब पक्षी पढ़ने की बजाय खेल रहे थे। किसी के पास चाबी वाली रेलगाड़ी थी तो किसी के पास हवाई जहाज। टीचर टीचर, ये यहाँ तो सब छोटे पक्षी खेल रहे हैं। हाँ गुड़िया, मुझे अच्छा नहीं लगता कि छोटे बच्चों पर माँ बाप ज्यादा बोझ डालें। अभी तो सबके खेलने के दिन हैं, आप भी खेलें या फिर टेलीविजन लगाकर कार्टून देख लो। फिर गोरी कौवी टीवी पर गुड़िया को कार्टून लगा देती है। kalukauwa जो बाहर गया हुआ था वो गोरी के लिए समोसे लेकर आता है। कालू, आज जिंदगी में पहली बार मैं इतने समोसे एक साथ खाऊंगी।
गोरी, अगर हमारा ट्यूशन सेंटर ऐसे ही चलता रहा तो हम बहुत जल्द और भी अमीर बन जाएंगे।
फिर गोरी समोसे खा लेती है और बच्चों की छुट्टी का टाइम हो जाता है। हाँ तो बच्चों, खेलने में मजा आया? Yes madam.
Yes madam, yes madam. Madam, आप बहुत अच्छी हैं। हमारे मम्मा पापा हमें आपके पास पढ़ने के लिए भेजते हैं और आप हमें पढ़ने की बजाय खेलने देती हैं।
तो अब कोई भी छोटा पक्षी घर जाकर ना बताए कि मैं तुम्हें पढ़ाने की बजाय खेलने देती हूँ। और हाँ कीकी, कल अपनी फीस भी लेते आना। और गुड़िया, तुम नहीं आई हो, क्या तुम्हें यहाँ आकर अच्छा लगा? बहुत मजा आया गोरी टीचर, मुझे तो घर में खेलने का मौका ही नहीं मिलता।
यहाँ तो खेल ही खेल है। ऐसे सब छोटे पक्षी पढ़ने की बजाय खेल कूद कर अपने अपने घरों को चले जाते हैं। गुड़िया बेटी, क्या पढ़ाया आज गोरी टीचर ने आपको? मम्मा मम्मा, आज गोरी टीचर ने हमें घोंसला बनाने का काम सिखाया है और ये भी पढ़ाया है कि बारिश में कैसे उड़ा जाता है। अब मेरी बेटी एग्जाम्स में पहली पोजीशन लेगी। ये सुनकर गुड़िया थोड़ा डर जाती है। ऐसे ही दिन गुजरते गए और गोरी कौवी सारे पक्षियों से ट्यूशन पढ़ाने के पैसे ले लेकर ढेर सारे पैसे जमा कर लेती है। वो दोनों पति पत्नी बहुत खुश थे।
गोरी, अभी तक किसी भी पक्षी को पता नहीं चला कि उनके बच्चे यहाँ आकर पढ़ने की बजाय खेल कर चले जाते हैं।
बच्चे घर जाकर बताएँगे तो ही पता चलेगा। गोरी और कालू बैठे गप्पे लगा रहे थे, जबकि सारे छोटे पक्षी पढ़ने की बजाय टीवी पर कार्टून देख रहे थे।
गुड़िया गुड़िया, मुझे टूनी कौवा की नई नई कहानियाँ बहुत अच्छी लगती हैं।
हाँ कीकी, टूनी कौवा पर हर रोज नई कहानी आती है। मुझे ये कहानियाँ बहुत पसंद हैं। चलो बच्चों, छुट्टी का समय हो गया है। कल अपनी अपनी फीस लेकर आना। कैसा रहा आज का दिन? बहुत अच्छा, बहुत अच्छा गोरी टीचर। तो बच्चों, पढ़ना अच्छा है या खेलना? खेलना।
खेलना खेलना मैडम। कीकी, गोरी टीचर पढ़ाती भी है या फीस ही मांगती रहती है? पापा, गोरी टीचर बहुत अच्छी हैं, वो हमें बहुत मेहनत से पढ़ाती हैं।
कीकी भी अपने पापा से ऐसे झूठ बोलता है। फिर दिन गुजरते गए और छोटे पक्षियों के एग्जाम शुरू हो जाते हैं। लाल तोता जब बच्चों के पेपर चेक करता है तो वो सारे बच्चे एग्जाम्स में फेल हो जाते हैं।
चीलू बेटे, कौन सी पोजीशन आई है तुम्हारी? मम्मा मम्मा, मैं फेल हो गया।
मम्मा मम्मा, मैं फेल हो गई।
पापा सॉरी, मैं फेल हो गया।
ऐसे सब पक्षी अपने अपने मम्मा पापा को सच बता देते हैं कि गोरी टीचर तो उन्हें पढ़ाने की बजाय मुफ्त में ट्यूशन के पैसे लेती थी और वो सारा दिन कार्टून देखकर घर लौट आते थे। कौवा और कौवी घर में बहुत खुश खुश बैठे हुए थे कि उनके घर के दरवाजे पर दस्तक होती है।
गोरी, मैं जाता हूँ। लगता है कोई बच्चा एग्जाम्स में फर्स्ट आया होगा और उसके मम्मा पापा हमारे लिए मिठाई लेकर आए होंगे।
नहीं, मिठाई लेने मैं जाऊंगी।
तो फिर हम दोनों ही जाते हैं। चचा चील दी, क्या हुआ? क्या आप हमारे लिए मिठाई लेकर आई हैं?
क्या चीलू ने कोई पोजीशन ली है? मुझे चीलू ने सब बता दिया है। मैं अभी तुम दोनों को देसी घी की मिठाई खिलाती हूँ। ऐसा कहते हुए चील दोनों कौवों की खूब पिटाई करती है और उन्हें उनके किए की सजा मिलती है।
कालू,
ये मशवरा तुम्हारा ही था ना?
हाँ गोरी, अब हम कभी भी ट्यूशन नहीं पढ़ाएंगे।
kalukauwa का बेटा जग्गू बहुत बिगड़ चुका था। वो जवान हो गया था, मगर अभी तक कोई काम धंधा नहीं करता था। वो सारा सारा दिन आवारा घूमता और दूसरे पक्षियों को तंग करता। जग्गू कभी किसी बूढ़े पक्षी को धक्का देकर गिरा देता तो कभी किसी छोटे पक्षी से भोजन छीनकर भाग जाता।
जग्गू, बहुत हो गया, अब तुम बड़े हो गए हो, अब तो तुम्हें कोई ना कोई काम करना ही होगा। मेरी मेहनत से की हुई कमाई को कब तक तुम खाते रहोगे?
जब भी kalukauwa अपने बेटे को समझाने की कोशिश करता तो बीच में उसकी माँ गोरी कौवी आ जाती। बस करो बस करो, बूढ़े हो गए हो और गुस्सा अभी तक जवानों वाला है। मेरा मासूम सा बेटा देखना एक ना एक दिन तुमसे भी ज्यादा कमाएगा।
कब आएगा वो दिन? मैं अब इस आवारा को अपने घर में नहीं रख सकता।
पिताजी, चिड़िया आंटी बताती हैं कि मेरी उम्र में आप भी मेरी तरह ही आवारा थे। क्या चिड़िया आंटी सच कहती हैं? हाँ, चिड़िया आंटी ने आपसे सच ही कहा है, मगर जब मेरी माँ मरी तो फिर मुझे एहसास हुआ, जब मैं भूख से तीन दिन घोंसले में लेटा रहा तो तब मुझे एहसास हुआ कि मुझे कोई ना कोई काम करना चाहिए। क्या तुम चाहते हो कि तुम्हें भी ये एहसास मेरे मरने के बाद हो?
ऐसे अपने बेटे को समझाने के बाद kalukauwa सो जाता है। ऐसे ही कुछ दिन गुजर जाते हैं और फिर एक दिन जग्गू कौवा अपने पिता कालू कौवे से कहता है,
पिताजी, आप मुझे अपनी कमाई में से कुछ पैसे दें ताकि मैं कोई काम धंधा कर सकूं। मैं तुम्हें पैसे एक शर्त पर दूंगा, पहले तुम मुझे दस दिन तक हर रोज एक सौ रुपए कमा कर दिखाओ, फिर ही मैं तुम्हें अपनी कमाई दूंगा।
जग्गू कौवा बहुत आलसी था। उसे तो पता था कि वो ये सब नहीं कर पाएगा, मगर फिर भी वो अपने पिता की चुनौती लेता है और वो घर से निकल जाता है। वो सारा दिन इधर उधर फिरता है, उसे कुछ समझ नहीं आती कि वो क्या करे। थक हार कर वो खाली हाथ ही वापस लौट आता है। जग्गू बेटा, क्या आप कमा कर ले आए हो सौ रुपए?
नहीं माँ, मुझे कोई काम ही नहीं मिला। जो भी काम था बहुत मुश्किल था और मुझसे मुश्किल काम नहीं होते।
फिर उसकी मम्मा उसे सौ रुपए देते हुए कहती है, ये लो सौ रुपए, जब आपके पापा घर आए तो उन्हें ये सौ रुपए दे देना और कहना कि ये तुम कमा कर लाए हो। जग्गू बहुत खुश होता है। kalukauwa भी घर आ जाता है।
पिताजी, पिताजी, देखें, मैं सौ रुपए कमा कर ले आया हूँ। क्या ये कमाई तुम्हारी मेहनत की है? हाँ पिताजी, मैंने बहुत मेहनत से कमाया है ये सौ रुपए।
फिर kalukauwa अपने बेटे से सौ रुपए पकड़कर चूल्हे में फेंक देता है, मगर जग्गू चुपचाप सब देखता रहता है और जाकर अपने घोंसले में सो जाता है।
दूसरे दिन फिर से ऐसा ही होता है। जब जग्गू घर से जाने लगता है तो उसकी माँ उसे चुपके से सौ रुपए दे देती है। जग्गू सारा दिन बड़े पेड़ के नीचे जाकर सोया रहता है और फिर जब शाम होती है तो घर आ जाता है। वो अपने पिता को सौ रुपए देता है और उसका पिता फिर से उसे कहता है,
क्या ये सौ रुपए तुम मेहनत से कमा कर लाए हो? जी जी पिताजी, मैंने बहुत मेहनत से ये पैसे कमाए हैं।
कालू फिर से वो पैसे पकड़कर आग में फेंक देता है, मगर जग्गू चुपचाप जाकर फिर से सो जाता है। ऐसे ही कुछ दिनों में गोरी कौवी के पास से सारे पैसे ख़त्म हो जाते हैं।
जग्गू बेटा, आज तो आपको सच में मेहनत करके ही सौ रुपए कमा कर लाना होगा, क्योंकि मेरे पास आज तुम्हें देने के लिए कुछ भी नहीं है।
ये सुनकर जग्गू उदास होकर घर से निकल जाता है। उसे पता था कि आज अगर वो सौ रुपए कमाकर घर ले जाएगा तो उसका पिता उसे अपनी कमाई ज़रूर दे देगा। फिर वो एक जगह बोरियां उठाने का काम करता है। वो थक जाता है, मगर वो काम करता है और आज पहली बार वो अपनी मेहनत से सौ रुपए कमाने में कामयाब हो जाता है। वो घर आता है।
पिताजी पिताजी, मैं आज फिर सौ रुपए कमा कर लाया हूँ। क्या ये पैसे तुमने मेहनत से कमाए हैं? हाँ हाँ पिताजी, सच में बहुत मेहनत से।
फिर kalukauwa वो सौ रुपए आग में फेंक देता है, मगर आज जग्गू अपने पिता को पैसे आग में फेंकता देखकर रोने लग जाता है।
मेरी मेहनत की कमाई, पापा आपने मेरी मेहनत की कमाई ज़ाया कर दी।
ये देखकर kalukauwa अपने बेटे से कहता है,
हाँ बेटा, आज मैं तुम्हें अपनी कमाई दे दूंगा, क्योंकि आज तुम्हें पता चल गया है कि मेहनत से की हुई कमाई जब ज़ाया हो तो कितना दुख लगता है।
ये सुनकर उसका बेटा जग्गू अपने पिता से बहुत शर्मिंदा होता है और अपने पिता से हमेशा मेहनत करने का वादा करता है। ऐसे kalukauwa अपने बेटे को एक अच्छी सीख देता है। प्यारे दोस्तों, इस बात पर एक लाइक तो बनता ही है, तो आप जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दें।